So, Hello and Welcome back to another video My name is Jimmy और आप देखने टॉक्सिक Marvel YouTube चैनल तो यार, आज मैं आया हूँ आपका कन्फिजन दूर करने के लिए मतलब ये जो आपको Thall, Love and Thunder के बार-बार गदत लिग बताए जा रहा है मैं आया हूँ इनको ठीक से बताने के लिए तो इसलिए मैं आपका ज़्यादा वक्त ना लेते हुए फटाफट वीडियो शुरू करता हूँ हाँ तो, Thall, Love and Thunder को लेकर सबसे बड़ा और गलत लिग ये है कि इस मूवी में लोकी आने वाला है अब सब लोग इस पर इतनी जल्दी विश्वास कर रहे हैं कि अभी तक, Marvel ने जितने भी मूवी बनाई ए और जितने भी मूवी में थोर आया है तो उनोन मूवी में थोर के साथ लोकी भी आया ही है तो इसलिए सब लोग ऐसा एक्सपेक्ट कर रहे थे कि लोकी इस मूवी में आएगा लेकिन अब कन्फर्म हो चुका है और मुझे तो नहीं लगता कि मार्वल हमें एक बार फिर से टाइम ट्रेवल दिखाएगा और मुवी है भी दो घंटे और कुछ मिनिट की ही तो इसमें क्या ही बता देंगे और यह बात तो मैं हमेशा ही बोलता हूं और आज भी सुनो कि मार्वल पर कभी भरोसा मत करना कम बलकि थियोरी की मतलब की नेक्रोसोड के बारे में जो कि God the God Butcher का वैपन है कॉमिक्स में और जो उसे मिला था नल से दे God of Symbiots नल से लेकि तब मैं दिक्कर दे हिये कि God the God Butcher को ये वैपन मिला था नल से और MCU वालों पास नल के राइट से ही नहीं तो इसी वज़े से सब कि हेला के वैपन कब से नेक्रोसोड बन गए तो ये बात हमें वोटिप में सीधे सीधे बताई गई है और हेला के वैपन को उसने नेक्रोसोड भी बोला है और हाँ एक बात ये है कि नेक्रोसोड की पावर काफी हद तक मिलती है हेला के वैपन से तो हाँ ये हो भी सकता है तो नहीं भी और एक और सबसे बड़ा लिखाया है कि फॉर इस मूवी में मर जाएगा अब मैं इसे इसे ही बता रहा हूं क्योंकि मैं इसे ओपर एक डेडिकेटट वीडियो लाने नहीं वाला क्योंकि आप लोग सपोर्ट तो करते नहीं हो आज के लिए इतना ही वीडियो प